दोस्तों आपको पता है कि किसी भी दो इंसान की फिंगरफ्रिंट्स एक जैसे नहीं होते हैं उसी तरह दो टाइगर्स की स्ट्राइप्स जो पट्टी होते एक जैसे नहीं होते हैं यह forest officials, scientists और biologists के रिए एक advantage है इसे अलाग-अलग tigers को identify करने में और tiger population counting करने में आसान होता है Actually यह counting दो step में किया जाता है पहला step पे camera strap लगा कर अलाग-अलग tigers का pictures लेना दूसरा step पे इन pictures को M-stripe और cataract जैसी AI software का इस्तिमाल करके tigers का identification and counting किया जाता है दूसरा इसी topic पर एक लंबी वीडियो भी है इस channel में जाके देख लेना उसका लिंग मैं comment section में देदूंगा Thank you